One kg of ice at -5 degree Celsius is exposed to the atmosphere which is at 20 degree Celsius. The ice melts and comes into thermal equilibrium with the atmosphere. Question बोल रहा है कि वन के जी आपका वन के जी ice है जो कि माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे है, माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे है। जब इसको आप केल्विन करोगे तो टू सिक्सटी एट केल्विन, क्योंकि इसमें टू सेवेंटी थ्री ऐड करोगे तो आपका केल्विन में कन्वर्ट हो जाएगा। और जब इसको मैं हीट दे रहा हूँ तो यह आपको ice minus five degree Celsius से वह कहाँ पे चल रहा है, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। तो जाने से पहले वह सबसे पहले क्या करेगा, जीरो, जीरो डिग्री सेल्सियस जाएगा, ठीक है, जीरो डिग्री जाएगा। यहाँ पर आपका जीरो डिग्री से ice ही रहेगा, ठीक है, ice ही रहेगा जीरो डिग्री सेल्सियस में, मतलब आपका टू सेवेंटी थ्री केल्विन। उसके बाद यहाँ पे जो होता है, देखो यहाँ पर हम हीट ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो इसकी टेम्परेचर में चेंज होगा, लेकिन हमारा हीट एडिशन अगर कंटिन्यू रहा तो यहाँ पे टेम्परेचर चेंज रहेगा, क्योंकि यहाँ पर फेज का ट्रांसफ़र हो रहा है, मतलब फेज का चेंज हो रहा है। अब ice से यह वाटर में कन्वर्ट हो जा रहा है, इसका भी टेम्परेचर जीरो डिग्री सेल्सियस होगा, मतलब टू सेवेंटी थ्री केल्विन होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, लेटेंट, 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 यहाँ पर latent heat of fusion हो रहा है, latent heat of fusion हो रहा है। उसके बाद जब आपका हीट एडिशन जो होता है कंटिन्यू है तो फिर यह वाटर, वाटर जो होता है जिसकी टेम्परेचर इंक्रीज होगा टिल कहाँ तक ले, ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तक ले, मीन्स टू नाइन थ्री केल्विन होगा। ओके, मुझे कह रहा है अब entropy change of universe बताना, मतलब entropy change, entropy change of universe equal to होता है आपका entropy change of system plus entropy change of surrounding. Okay, surrounding का होता है। तो आपको सबसे पहले सिस्टम कौन हो गया, वो, आ, जो ice है। ice जो था कैसे कैसे प्रोसेस, सबसे जीरो डिग्री सेल्सियस पे गया, जीरो डिग्री सेल्सियस से वो वाटर में बदला, वाटर से फिर उसकी टेम्परेचर इंक्रीज होके ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस गया, तब आपका ये सिस्टम हो गया। सिस्टम आपका ये मानते सिस्टम एस वन है, ये आपका सिस्टम जो होता है, सिस्टम जो होता है एस टू है, और ये आपका सिस्टम जो होता है एस थ्री के चेंज entropy चेंज है। अब सभी का S one, S two, S two add कर लोगे तो हमारा change in entropy of the system find out हो जाएंगे। तो देखो, तो entropy चेंज अब मुझे निकालना entropy change of system, system one का। तो entropy change of system one का क्या होता है, देखो यहाँ सिस्टम वन के लिए क्योंकि टेम्परेचर वेरी कर रहा है, कहाँ से टू सिक्सटी एट टू सेवेंटी थ्री, तो इसके लिए फॉर्मूला होता है entropy का होता है डी क्यू बाई टी।
तो मीन्स और D Q by T, T कहाँ तक वेरी कर रहा है, टी आपका 268 से 273 तक जा रहा है। ओके, तो आपका डी क्यू का फॉर्मूला क्या होगा, तो डी क्यू फॉर्मूला होगा M C P into D T by T. M and C P both are constant, तो इसको क्या करेंगे, बाहर कर देंगे। जब इसको बाहर करेंगे तो हमारा एम सी पी और डी टी को, डी टी बाई टी को इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा एल एन टी आएगा, एल एन टी आएगा। और ये टी जो था कहाँ से 268 से 273 तक वेरी कर रहा है, जो कि आपका एम जो था आपका एम दिया है और स्पेसिफिक हीट ऑफ ice कितना दिया, आपका स्पेसिफिक हीट ऑफ ice कितना दिया है, स्पेसिफिक हीट यहाँ पर स्पेसिफिक हीट ऑफ ice दिया zero two point zero nine three, तो आपका two point zero nine three into जो होता है एल एन, एल एन कहाँ तक जा रहा है, एल एन आपको जा रहा है टू सेवन थ्री से टू, टू सिक्सटी एट से टू सेवन थ्री जा रहा है। जब इस वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे तो हमारा कितना आएगा, जब इस वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे जो आपका इसका वैल्यू आएगा zero point zero point zero three eight six kilo joule per kelvin होगा, किसका, डेल एस वन का, ठीक है, ये आपका डेल एस वन का हो गया। उसके बाद entropy change of system जो होता है टू का, entropy change of system two का होता है तो आपका क्या होगा, D Q by D Q by sorry, क्योंकि देखो यहाँ पे जो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस से फिर जीरो डिग्री सेल्सियस जा रहा है, मीन्स यहाँ पर फेज का चेंज हो रहा है, फेज के चेंज पर मतलब टेम्परेचर रिमेन कांस्टेंट होता है, तो उसके लिए फॉर्मूला होता है entropy चेंज का आपका क्यू बाई टी। तो क्यू इक्वल टू होता है एम इंटू एल, एम और बाई टी। एम जो होता है आपका क्या होता है, मास, मास वन के जी के लिए, और latent heat of fusion आपको दिया हुआ फॉर ice के लिए। ice के latent heat of fusion कितना था, three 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 point three kilo, three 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 point three kilo, kilo joule per K G. Okay, by temperature कितना टेम्परेचर 273 आपका दिया हुआ 273। जब इस वैल्यू को सॉल्व करोगे तो हमारा आएगा 1.22 किलो जूल पर केल्विन आएगा। ओके, अब मुझे क्या करना है कि entropy change of universe, क्योंकि अब थर्ड का सिस्टम थर्ड का निकालना है तो इसमें टेम्परेचर वेरी कर रहा है 273 केल्विन से लेकर 293 केल्विन तक ले, ठीक है। तो entropy change of system जो होता है ऑफ थर्ड का, तो इसमें वेरी कर रहा है, तो इसके लिए formula D Q by T होगा। तो D Q M C P into D T by T, M and C P are constant, then इसको बाहर कर दोगे तो मास एंड सी पी को बाहर करो और इसका इंटीग्रेट करोगे तो एल एन टी, और टी कहाँ से वेरी कर रहा है आपका 273 से 293, टू सेवन थ्री से टू नाइन्टी थ्री वेरी कर रहा है। ओके, जब इसका मास वन के जी के लिए होता है, सीपी आपका सीपी ऑफ वाटर, पहले था ice था लेकिन अब वाटर के लिए, पहले वाटर के लिए हमको याद रखनी पड़ती है जो कि वाटर का होता है four point two into L N जो होता है टू नाइन थ्री, मतलब higher temperature by lower temperature, lower temperature means नहीं, मतलब T, T one, T one से टी टू, तो T two by T one होता है। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका कितना आएगा, zero point two nine six kilo joule per kelvin. Okay, अब देखो entropy change of system का कितना हुआ, तो entropy change of system कितना हुआ, ice जो था जो माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस गया तो उसमें entropy का सिस्टम कितना चेंज हुआ वो वैल्यू निकालना है। तो del S one plus del S two plus del S three, सबकी वैल्यू को ऐड करोगे देखो तो ये आपका वन पॉइंट टू हो गया और यह हो गया, ठीक है। तो डेल एस वन हो गया आपका कितना, zero point zero three eight six plus one point two two plus zero point two nine six. Okay, then जो होता है जब आप इस सबको कैलकुलेट करोगे, क्योंकि जो हीट इस सिस्टम में ऐड कर रहे हो तो मीन्स इसकी entropy इंक्रीज कर रहा है, ओवरऑल इसकी entropy सिस्टम की entropy इंक्रीज कर रहा है, जो कि इंक्रीज कितना हो रहा है सिस्टम की आपका होगा one point five five four six kilo joule per kelvin होगा। ओके, अब entropy चेंज ऑफ जो था आपका सराउंडिंग कितना होगा, entropy ऑफ द सराउंडिंग जो था आपका इक्वल होगा, मतलब सिस्टम जो था क्या होगा, सिस्टम जो था जितना अमाउंट ऑफ सिस्टम को हीट दिए हुए हैं, मतलब माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से वह ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस जाने में अगर वह हीट जो था सिस्टम को मैं दिए मतलब उतना हीट जो था है सराउंडिंग उतना लॉस किया, जितना सराउंडिंग जो हमारा एटमॉस्फेयर जो था जितना हीट लॉस किया है उतना हीट जो था है वह कौन सिस्टम हमारा ice गेन किया है। तो इसमें क्या होता है हम ice का निकाल लेंगे, जितना अमाउंट ऑफ हीट उसमें ऐड किए हैं तो सेम उसकी अपोजिट जो होता है वह हीट के रिजेक्शन के लिए नेगेटिव साइन से शो करते हैं, क्योंकि उतना अमाउंट ऑफ जितना अमाउंट ऑफ हीट जो ice ऑब्जर्व करेगा उतना ही अमाउंट ऑफ हीट जो होता है क्या होगा, हीट को लॉस किया होगा कौन, सराउंडिंग लॉस किया होगा, ठीक है, क्योंकि उसी सराउंडिंग से नहीं हीट आ रहा है। तो हम सबसे पहले क्यू इसका लिख लें सिस्टम का, तो सिस्टम के लिखने के लिए हमको क्या होता है, तो देखो यहाँ मतलब अब गए हैं माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से जीरो डिग्री सेल्सियस में कितना हीट ऐड हुआ है, और जीरो डिग्री सेल्सियस से मतलब फेस चेंज में कितना हीट ऐड हुआ है, और जो होता है जीरो डिग्री सेल्सियस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस में गया है तो इसमें कितना हीट ऐड हुआ है उस वैल्यू को कैलकुलेट करेंगे तो हमारा टोटल इस सिस्टम में कितना हीट ऐड हुआ है वो निकल जाएगा। तो इसके लिए फार्मूला फर्स्ट के लिए होता है आपका M C P into D T plus जो होता है M into L plus M C P into D T होता है, ठीक है। मास वन के जी के सी पी ऑफ ice, ये क्योंकि यहाँ पर ice था, ice के लिए आपका टू पॉइंट कितना दिया, ice के लिए आपका two point zero nine three और टेम्परेचर डिफरेंस मतलब यहाँ हायर माइनस लोअर करेंगे, हायर टू सेवेंटी थ्री से टू सिक्सटी एट, टू सेवेंटी थ्री से minus two sixty eight plus M one K G, M one K G और latent heat of fusion आपका दिया है three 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 point three, okay, plus M one K G. और यहाँ पर ice देखो, क्योंकि यहाँ पे जो था वाटर जो था है जीरो डिग्री सेल्सियस से ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस जा रहा है, मतलब वाटर के स्पेसिफिक हीट लिखोगे, मतलब फोर पॉइंट टू इंटू जो होता है टेम्परेचर डिफरेंस होता है two nine three minus two seven three. जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका आएगा four two seven point seven six five kilo joule. मतलब सिस्टम जो होता है इतना अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब किया, मतलब सिस्टम इतना अमाउंट ऑफ हीट जो होता है आपका एब्जॉर्ब किया, मतलब सरेंडिंग जो होता है, सरेंडिंग जो होता है क्यू सरेंडिंग जो होता है उतना अमाउंट ऑफ हीट को क्या किया होगा, वह रिजेक्ट किया होगा, ठीक है। Four two seven point seven six five heat को वह रिजेक्ट किया हो। तब मुझे entropy change of surrounding का, entropy change of surrounding मतलब सराउंडिंग जो होता है वह हमारा एटमॉस्फेयर जो होता है एक रिजर्वर जैसा कांस्टेंट करेंगे, मतलब उसकी टेम्परेचर जो होता है वेरी नहीं हो रहा है, सेम है जो कितना two seventy two nine three kelvin पे है। तो इसका, तो इसके entropy हीट जो होता है लॉस हो रहा है, तो इसको नेगेटिव शो करेंगे four two seven point seven six five by temperature two nine three. जब इसको सॉल्व करेंगे हमारा आएगा negative of one point four five nine kilo joule per kelvin होगा। ओके, तो entropy change of universe, entropy change of universe तो equal to entropy change of system plus entropy change of surrounding, ठीक है। Entropy change of system plus entropy change of surrounding. तो सिस्टम कितना होगा, तो सिस्टम की जो आपका कितना होगा, तो सिस्टम की जो आपका था one point five five four six और सराउंडिंग कितना था आपको यहाँ था तो one point four five nine. जब इसको सॉल्व करेंगे zero point zero nine five six kilo joule per kelvin हमारा आएगा। ओके, अब मुझे कह रहा है सेकंड में कह रहा है बी में कह रहा है बी में बी में कह रहा है what is the minimum amount of work necessary to convert the water back into ice at -5 degree Celsius. Cp of ice is 2.093 kilojoule per kg Kelvin and the latent heat of the fusion of ice is 333.3 kilojoule per kg. अब मुझे क्वेश्चन कर रहा है कि जब सबसे पहले आपने कहा गया कि जो -5 डिग्री सेल्सियस पे ice थी और जो सिस्टम को आपने हीट दिया तो उसकी टेम्परेचर इंक्रीज होके वह ice होता है वाटर में कन्वर्ट हो गई जिसकी टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस हो गया। लेकिन अब आपको क्या करना है, 20 डिग्री सेल्सियस से -5 डिग्री सेल्सियस पे लाना है, तो लाना है तो उससे आप उससे हीट निकालने के लिए कितना आपको मिनिमम, कितना अमाउंट ऑफ, कितना मिनिमम अमाउंट वर्क एफर्ट करके आप उसे फिर -5 डिग्री सेल्सियस पे ला देंगे। तो वह मुझे वैल्यू ठीक है, तो सबसे पहले लाने के लिए जो होता है हीट जो होता है लो जो होता है हीट को निकालना है, तो हीट कौन निकालता है, मुझे रेफ्रिजरेटर ही हीट निकालता है। आर हो गया और प्लस यह हमारा सिस्टम हो गया। देखो सिस्टम हो गया, सिस्टम 20 डिग्री सेल्सियस से इसे कहाँ ले जाना है, माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे ले जाना है, 20 डिग्री से माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस। और यह हमारा जो होता है एटमॉस्फेयर है जिसकी टेम्परेचर जो होता है 293 केल्विन है। ठीक है, तो सब सबसे पहले क्या करेंगे, इससे जो होता है तो मुझे अब सिस्टम से हीट निकालनी है। ठीक है, सिस्टम से हीट निकालनी है और जो होता है वो उसका जो हीट कहाँ जा रहा है, अब जो रहा है आपका सराउंडिंग में जा रहा है, मतलब एटमॉस्फेयर में जा रहा है। तो अब इस पर कितना वर्क इनपुट करोगे, वर्क मिनिमम, ओके। और इसमें हीट जा रहा है आपका क्यू भी जा रहा है, प्लस आप जो डब्लू एनर्जी जो होता है प्रोवाइड करे वो भी जा रहा है। ठीक है, तो अब मुझे फाइंड आउट का मिनिमम वर्क। देखो अब अब जानते हो कि इरिवर्सिबल प्रोसेस, क्योंकि मिनिमम वर्क प्रोवाइड कर, मिनिमम वर्क जो होता है मिनिमम वर्क दे के और साइकिल को जो होता है ऑपरेट रखें, तो मतलब कंटिन्यू रखें जो साइकिल को, तो उसके लिए आपको रिवर्सिबल प्रोसेस होना मस्ट भी मस्ट है। तो इसलिए सबसे पहले entropy चेंज ऑफ जो होता है यूनिवर्स होता है आपका इक्वल टू जीरो हो जाएंगे। तो entropy ऑफ सिस्टम जो होता है entropy change of system plus entropy change of surrounding. ठीक है, तो अब देखो entropy चेंज ऑफ जो होता है क्या हुआ, सिस्टम प्लस सराउंडिंग, मतलब जो सिस्टम देखो, मतलब हमारा सिस्टम क्या है, ice है। पहले ice जो होता है माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस गया, तो मीन्स उसकी ओवरऑल entropy जो होता है आपका इंक्रीज हुआ। मतलब जितना अगर वहीं जो होता है ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस चला गया और ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस फिर हम माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस ले जाना है, तो मुझे सिस्टम से उतना ही अमाउंट ऑफ हीट को निकालना है। तो उतना ही अमाउंट ऑफ हीट को निकालेंगे तो मतलब सिस्टम से उतना ही अमाउंट ऑफ entropy का चेंज होगा, बट उसमें नेगेटिव लग जाएगा। तो entropy कितना चेंज है, जो entropy जो जो माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस ले गए थे तो हमारा entropy चेंज हुआ था कितना, one point five five four six. लेकिन अब 20 डिग्री सेल्सियस से माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे लाना है तो उसकी entropy में कितना चेंज होगा, one point five five four six plus जो होता है सराउंडिंग का। तो हमारा ये एटमॉस्फेयर है, तो एटमॉस्फेयर जो है एटमॉस्फेयर है और एटमॉस्फेयर में जो होता है क्या होगा, एटमॉस्फेयर की जो entropy क्या होगा, तो आपका Q plus W, क्योंकि ये Q plus W क्योंकि तो Q क्योंकि जो एटमॉस्फेयर है वह जो होता है आपका रिजर्वर जैसा ट्रीट होता है, क्योंकि उसके टेम्परेचर तो वेरी नहीं करती है। तो Q plus W minimum by आपका T equal to zero, तो one point five five four six plus Q। अब आ गई आपका Q। Q मतलब देखो क्या होता है कि जितना अमाउंट ऑफ सिस्टम में हीट ऐड किए थे माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस से से और ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस तक ले जाने में, फिर अगर सिस्टम से उतना ही अमाउंट ऑफ हीट आप क्या करेंगे निकाल देंगे, तो फिर क्या होता है उतना ही अमाउंट ऑफ हीट जो होता है सिस्टम से निकाल देंगे, फिर आपका सिस्टम जो ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस से माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस पे चला जाएगा। ठीक है, जो कि आपका हीट कितना हीट निकाले हुए थे आपका four two seven point seven six five. Okay, तो आपका हीट कितना, आपका हीट होगा यहाँ पर four four two seven point seven six five, मतलब इतना अमाउंट ऑफ हीट जो होता है पहले सिस्टम को दिए थे, अब सिस्टम अब मैं क्या किसको दे रहा हूँ, सराउंडिंग ले रहा है, क्योंकि उससे हीट निकालना है सिस्टम से, प्लस और डब्लू मिनिमम बाई जो होता है टेम्परेचर कितना था, यह टू नाइन थ्री केल्विन पे था, इक्वल टू जीरो। देन इसको हम क्या करेंगे, इसको इधर करेंगे तो four two seven point seven six five plus W minimum equal to होता है one point five five four six into, जब ये इधर जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा तो आपका टू नाइन थ्री। ओके, जब डब्लू मिनिमम इक्वल टू आपका कितना आ जाएगा twenty seven point seven three kilo joule.